नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। स्वागत करता हूँ banknifty और nifty एनालाइज की एक और नई वीडियो में। आज का क्या सीन रहा भाई साहब, गैप अप हुई मार्केट आज। एचएलसी सेटअप यहाँ पे नहीं बना अपना, और गैप अप होने के बाद थोड़े यहाँ पे पुट वालों को यहाँ पे ट्रैप किया, स्टॉप लॉस हिट किए पुट वालों के। फिर जिसने कॉल लेके रखा होगा, कॉल लेके जिसने भी होल्ड किया होगा, वो तो पूरी तरीके से आज निचोड़ गया। मुद्दे की बात पे आते हैं, सीधा चलते हैं चार्ट पे और समझते हैं कि क्या सीन आज का रहा। देखो एचएलसी सेटअप मैंने तीनों लाइन ड्रॉ की है यहाँ पे, हाई लो क्लोज का, nifty फिफ्टी की बात कर रहा हूँ। तो एचएलसी सेटअप बनाए नहीं क्योंकि लाइनें टच नहीं हुई। अब देखो इस तर, इस इस तरह की सिचुएशन समझा करो। फॉर एग्जांपल देखो कल जब मैंने एचएलसी सेटअप एक्सप्लेन किया था पार्ट वन में, उसमें मैंने बोला था कि दो लाइनों दो लाइनों के बीच हो तो वेट करना ऊपर के साइड ब्रेक करने का या नीचे के साइड ब्रेक करने का। अब मुद्दा ये है भाई साहब, अगर लाइन बहुत दूर तो दूर दूर तक हो, मान लो 300 पॉइंट ऊपर हो और नी, नीचे 200 पॉइंट ऊपर हो, तो क्या पूरे दिन बैठे ही रहे लाइनें ब्रेक करने के लिए, फिर दूसरा सेटअप भी नहीं बनेगा, तो क्या होगा इससे। तो इसका सॉल्यूशन मैं बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर लाइनें दूर हैं तो आपको कुछ नहीं करना। अगर इस तरीके का गैप अप मिले, ये मैं एक्चुअली पार्ट टू में कवर करने वाला था, H L C setup explain part two वाला जो मैं ला रहा था उसमें कवर करता, पर चलो आपको मैं अभी बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल जब भी इस तरह की सिचुएशन बने तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन निकाल के नौ पंद्रह की कैंडल का हाई मार्क कर लेना, नौ पंद्रह कैंडल का लो मार्क कर लेना। सिंपल फॉर्मूला ये अपना, सिंपल फॉर्मूला ये अपनाना आप। नौ पंद्रह की मार्क कर लिया, अब देखो नौ पंद्रह पर ट्रेड नहीं लेना है, सिर्फ मार्क करके रखना है। अब जैसे ही लो को निकाले और क्लोज हो, लो को निकाले और क्लोज हो, उसके बाद ट्रेड लेना। देखो नौ बीस पे अपन इसको सबसे पहले क्या कर लेते हैं, पंद्रह मिनट पर रहने देना इसे, पंद्रह मिनट पर रहने देना। देखो एच एल सी सेटअप में पाँच मिनट की एंट्री बताई थी, लेकिन इस तरह की सिचुएशन बनी तो पंद्रह मिनट का कर लिया करो ताकि एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू अपन को देखने के लिए मिल जाए। <clears throat> अब देखो नौ पंद्रह की कैंडल का हाई मार्क कर लेना, लो मार्क कर लेना, उसके बाद वेट करना अगले पंद्रह मिनट की कैंडल अगर क्लोज के नीचे नौ पंद्रह की कैंडल के लो के नीचे क्लोज कर रही है तो यहाँ पे पुट साइड का ऊपर क्लोज कर रही है तो यहाँ पे सिंपल सा कॉल साइड का फॉर्मूला अपनाना है। अब फॉर एग्जांपल की नौ नौ तीस की कैंडल ने नीचे क्लोज किया, ठीक है, अब लेना है अपन को ट्रेड नौ पैंतालीस की कैंडल पर ट्रेड लेना है, लेकिन कब लेना है, जब नौ नौ तीस की कैंडल का लो है इक्कीस हज़ार छः सौ दो, इसको निकाले, ये इसको निकाले या पाँच मिनट की कैंडल सस्टेन कर जाए। अब यहाँ से आप पाँच मिनट पर चले जाना, पाँच मिनट के मूव करके देख लेना कि मूव मिल रहा है। अगर निकाले तो कंफर्म ट्रेड है कि भाई साहब थोड़ा पॉइंट साठ या सत्तर पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे मिल सकता है। ऊपर के साइड भी सेम लॉजिक था। तो <clears throat> अब सही पोजीशन तो यहाँ पे बन रही थी कॉल साइड की, थोड़ा सपोर्ट लेके, लेकिन यहाँ पे कुछ अपने पास कुछ लॉजिक ही नहीं था भाई साहब यहाँ पे ट्रेड लेने का कॉल या पुट, इसलिए मैंने पैरा ट्रेड दस बज के इक्कीस मिनट पे यहाँ पे लिया।
जैसे ही मैंने इसको हाई को मार्क कर लिया था कि हाई को ब्रेक करेगी तो मैं यहाँ पे ट्रेड लूँगा, और मैंने लगभग इसके पहले थोड़ा एडवांस एंट्री ले ली थी यहाँ कहीं, और यहाँ से लेके 710 तक का मूवमेंट मैंने कैप्चर किया, उसमें 20 पॉइंट अपने कवर हो गए, सबने प्रॉफिट लिया था वन इस टू टू का, उसमें रिस्क और रिवार्ड था, 10 पॉइंट का एस एल रखा रखवाया था उसमें मैंने, ठीक है। उसके बाद फिर ट्रेड नहीं लिया, दो हज़ार रुपये मेरे nifty में बन गए थे, दो हज़ार रुपये मेरे banknifty में बन गए थे। banknifty का भी मैंने कॉल लिया था यहाँ से सेम लॉजिक के साथ, क्योंकि आज एस एल सी सेटअप नहीं बन रहा था। उसके बाद जो मूवमेंट हुआ ना भाई, उसके बाद जो मूवमेंट आया ना साइडवेज होके बाद मैंने टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया था कि साइडवेज हो रही है, एक अच्छा मूवमेंट आएगा। और भाई साहब जो एक बजे के बाद मूवमेंट आया, गजब का मूवमेंट आया। मैंने ज़्यादा पॉइंट तो कैप्चर नहीं कर पाया क्योंकि मैं बाहर था और मैंने टेलीग्राम पे भी अपडेट नहीं कर पाया कि मैंने क्या ख़रीदा क्या बेचा। फिर भी लोगों ने प्रॉफिट बना लिया, तो बहुत अच्छी बात है ये। अगर लोगों ने खुद से प्रॉफिट बनाया, आज फ्लो में बन गया, जैसे भी बना, लेकिन प्रॉफिट बनाया, बहुत खुशी की बात है ये।
फिर क्या किया मैंने कि जैसे ही ट्रेड, जैसे ही ये सपोर्ट जो मैंने बनाया था, ये banknifty का ब्रेक हुआ, तो एक ट्रेड मैंने मारा ना यहाँ पे, ये ट्रेड मैंने कब <clears throat> दो बज के बारह मिनट पे लिया भाई साहब, साठ क्वांटिटी ली, फिर दो बज के पंद्रह मिनट पे डेढ़ सौ क्वांटिटी और ली, फिर मैंने इनको सेल कर दिया one, one seven, one seventy six पे सेल कर दिया, दो सौ दस क्वान्टिटी दो बज के उन्नीस मिनट पे, यानी चार मिनट रुका बस, चार मिनट में इसने, इसने मुझे पाँच हज़ार प्रॉफिट दे दिया। लेकिन दिक्कत की बात यह है भाई साहब, ये गया तो 250 तक कॉल था, मैंने निकाल दिया इसे 30 पॉइंट लेके, तो थोड़ा रिग्रेट हुआ, थोड़ा सा रिग्रेट हुआ क्योंकि ये
फिर से मैंने एक ट्रेड मारा, 210 क्वांटिटी ली, 99 पे उठाई थी दो बज के पच्चीस मिनट पे। ये banknifty का है, तो banknifty का भी देख लो आप, <clears throat> दो बज के पच्चीस मिनट यानी कि लगभग इस कैंडल पे मैंने ट्रेड लिया था, इस जगह लिया था, इस कैंडल पे ट्रेड मैंने इस जगह, और नीचे S C L H L C setup भी बन रहा था अपना कि देखो कल की क्लोज को ब्रेक किया तो लो का टारगेट, लो को ब्रेक, ब्रेक किया तो 60 पॉइंट का टारगेट, लेकिन निफ, banknifty में 60 पॉइंट नहीं है वो, banknifty में एक्चुअली 90 पॉइंट है वो। तो banknifty के लिए, banknifty का जब भी मैं H L C setup explain करूँगा तो उसमें बता दूंगा, लेकिन अभी मैं आपको समझा देता हूँ कि लो को ब्रेक करे और नीचे लाइनें नहीं है तो 90 पॉइंट का टारगेट रहता है। तो मैंने ये कैप्चर किया, अच्छा प्रॉफिट बना। I hope देखो आपको वीडियो समझ आया हो, पूरा लॉजिक समझ आया हो। देखो आज तो सेटअप नहीं बना भाई साहब, कभी-कभी सिचुएशन ऐसी आती है कि अपन को सेटअप नहीं बनता, कुछ दूसरा दिमाग तरीका लगा के यहाँ पे करना पड़ता है सिस्टम। तो वो <clears throat> दोनों में एक अच्छा मूवमेंट आया, एम पैटर्न यहाँ पे बना। ट्रेड बुक आप मेरी देख सकते हो। फाइनल प्रॉफिट जो है मेरा आज का वो रहा सत्रह हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये। देखो पर डे प्रॉफिट मैं क्लोजिंग कर रहा हूँ, दस हज़ार से ऊपर ही पर डे मेरा जा रहा है प्रॉफिट का। अब आपको मैं क्या है एक बार इसका ब्रोकरेज और बता देता हूँ। ब्रोकरेज का जीरोधा से काफ़ी लोग था, कोई ब्रोकरेज नहीं है, तीन सौ छिहत्तर रुपये ब्रोकरेज है भाई। सत्रह हज़ार प्रॉफिट में तीन सौ छिहत्तर रुपये ब्रो, यानी सत्रह हज़ार पूरा अपने हाथ में आ जाएगा। यार देखो ओवर ट्रेडिंग करोगे तो ब्रोकरेज तो लगेगी भाई। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बतानी थी भाई लोग आपको कि आपने जो लिंक से जो फॉर्म आपने फिल कर दिया था, 78 लोगों ने फिल किया है उसमें, तो उन लोगों की जूम क्लास मैं कल से स्टार्ट करता हूँ, तो उनको ये पूरा ट्रेडिंग का पूरा गेम समझा दूंगा।
पूरा गेम उसमें मैं समझा दूंगा कि <clears throat> ऑर्डर बुक वगैरह और ये अपना तमाम ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो आपको यूट्यूब पे अभी मिलेंगे ही नहीं भाई साहब, ना यूट्यूब पे होंगे ना बुक किताबों में हैं, वो किताबों से मैंने पढ़ के सीखा है भाई। तो मैं सारे फॉर्मूले क्वांटिटी मैनेजमेंट का और स्टॉप लॉस का फॉर्मूला कि कौन सी जगह पे कब स्ट्राइक प्राइस का स्टॉप लॉस रखना है, कौन सी जगह पे कब इंडेक्स का स्टॉप लॉस रखना है, एंट्री एग्जिट देखो आई होप आपको वो ब्रीफली मैंने समझा दिया था, वो तो समझ आया, आ, वो तो समझ आ गया होगा। लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं कि <clears throat> वो पूरा क्या है वो जूम पे ही समझ में आएगा फेस टू फेस। अब एक चीज़ थी स्मार्ट, स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट का, एसएमसी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है ट्रेडिंग में एसएमसी, तो इस पर ध्यान देना है, इसके बारे में पूरा मैं समझा दूंगा। इंडिया बिक्स कैसे काम करता है ट्रेडिंग में वो मैं समझा दूंगा, और एचएलसी सेटअप का एक एक डिटेल पूरा मैं जूम पे ही समझाऊंगा। तो जूम पे जिन लोगों ने फॉर्म भर दिया बढ़िया है, और जिन लोगों ने नहीं भरा तो टेलीग्राम पे लिंक है जूम की, टेलीग्राम पे फॉर्म की लिंक है, तो टेलीग्राम ज्वाइन करना पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसके बाद लिंक मांग लेना, ग्रुप पब्लिक ग्रुप जो मैंने बनाया है कोई भी दे देगा, नहीं तो उसमें पिन करके मैंने रखी है। फॉर्म पे क्लिक करना, फॉर्म फिल करना, नाम नंबर ईमेल, उसके बाद फिर मैं आपको जूम क्लास पे जोड़ लूँगा अपने तरीके से, और फिर अपन क्लास ले लेंगे। दस पंद्रह दिन क्लास चलेगी, इसमें आपको एच एल सी सेटअप समझा दूंगा, ट्रेडिंग का पूरा पूरा सिस्टम ट्रेडिंग का समझा दूंगा कि क्या गेम ट्रेडिंग का रहता है भाई, smart money concept, order block, price action, trade line, horizontal line, H L C setup, छोटी कैपिटल को पचास हज़ार की कैपिटल को दो लाख तक कैसे लाना है, एक लाख की कैपिटल को सात लाख तक कैसे लाना है, तीन लाख की कैपिटल को पंद्रह लाख तक कैसे लाना है, दस लाख की कैपिटल को पचास लाख कैसे बनाना है, वो पूरा मैं समझा दूंगा। और दोस्तों जल्दी पार्ट टू में भी, पार्ट टू भी रिलीज कर दूंगा इसका, H L C setup explain का। तो पार्ट टू में आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।